Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे फ्राइडे के लिए चार स्टॉक्स लेकर आए हूँ, जिनमें हम लोग इक्विटी सेगमेंट के हैं, निफ्टी का हम चाल को समझेंगे, साथ ही ऑप्शंस के हम लोग स्टॉक्स को रडार पर रखने वाले। तो चलिए फ्रेंड डिस्क्लेमर के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग निफ्टी की चाल को समझेंगे। ये फ्रेंड्स आज मार्केट खुला निफ्टी का, यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों काफ़ी अच्छा मार्केट था, बहुत एक वन साइडेड मूवमेंट देता है, फिर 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 वन साइडेड। बहुत ज़्यादा जिगजैग नहीं था दोस्तों, तो आराम से पैसा बना हुआ। जैसे कि ये मार्केट देखिए दोस्तों कितना जिगजैग है, आया हो कोई ने ऊपर गया नीचे, अप डाउन अप डाउन बहुत ज़्यादा था। लेकिन आज बहुत प्यारा मार्केट खुला भाई, ऊपर एक कैंडल ग्रीन बना, दो ग्रीन बना, किसी को लगा यार ऊपर जा रहा है चलो ले लेते हैं, ठीक है, लेने के बाद भी ऊपर गया, फिर यहाँ से यू टर्न लिया, कोई को लगा यार कि यहाँ पे यू टर्न मारा है चलो पुट बाई कर लेते, ठीक है आराम से करो। आपको एक ये देखिए फिर बड़ा निकाल के दिया, यहाँ प्रॉफिट बुकिंग कर ली, उसके बाद फिर आराम से चलो बॉटम पर है यहाँ पर बाई कर लेते हैं, फिर बाई किया। तो काफ़ी अच्छा मार्केट था दोस्तों, लेकिन मेरी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग मार्केट एक्टिवेट हुआ दो तीन बज के पाँच मिनट के आसपास। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने तीन बज के सवा तीन बजे के आसपास मैंने बी टी एस टी दिया है दोस्तों, मैं घर लेकर गया हूँ, पोजीशन होल्ड किया है। आज एक्सपायरी थी, तो जी हाँ दोस्तों ये जो है सिक्स अप्रैल यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है, तो सिक्स अप्रैल का ही हम लोगों को और प्राइस वगैरह भी दिए, तो इतना समझ में आ गया और जो ऑप्शंस करते कि भाई आज की एक्सपायरी तो आज का ट्रेड हमको घर नहीं ले जाना है। तो ठीक है फ्रेंड्स देखते हैं, मोस्टली मुझे लग रहा है कि भाई बी टी एस टी दिया तो ऑफकोर्स मैं तो यही चाहूँगा कि भाई ऊपर ओपन हो, आ, तो गैप ओपन हो। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, अभी इसको मैं बात करते हैं कल के लिए, इसको डिलीट करता हूँ, इस लाइन को भी यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन को डिलीट करता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स अब हम लोग चलते हैं कल हमारी क्या Analysis होने वाली है भाई। तो ये रहा फ्रेंड्स हमारा आ, पुट और कॉल के लेवल्स, ठीक है। मार्केट खुलेगा अंदर, जैसा कि मोस्टली लग रहा है कि भाई अंदर ही खुलेगा, क्योंकि डेढ़ परसेंट का ये पूरा रेंज बाउंड है, तो डेढ़ परसेंट के रेंज बाउंड के तो बाहर निकलना, गैप ओपन होना या गैप डाउन ओपन होना, it's a challenge Nifty के लिए भी। साथ ही यहाँ पे इतने हर्डल्स हैं तब भी चैलेंजिंग है। तो अब क्या होता है दोस्तों, अगर यहाँ ऊपर होता ओपन होता है तो नो ट्रेड, नीचे होता है तो भी नो ट्रेड, ठीक है। अंदर ओपन होना चाहिए, अंदर ओपन होके अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता तो हम कॉल खरीदेंगे, ब्रेकडाउन देता तो पुट परचेस करके रखेंगे। इतना ही दोस्तों, सिंपल सा रखेंगे। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं भाई, बैंक निफ्टी में क्या हुआ है। बैंक निफ्टी में फ्रेंड्स कल हमने ड्रॉ किया था यहाँ पे ट्रेंड लाइन, और ड्रॉ करते हुए खुला नीचे फर्स्ट फाइव मिनट में ही हमारा बाई कॉल एक्टिवेट हो गया। क्या हो गया भाई, लोड क्यों नहीं हो रही है ट्रेंड लाइन? ये था भाई, ये ट्रेंड लाइन थी, सिंपल सी थी दोस्तों। कल का हाई और परसों का हाई मिल मिलाया, उसके बाद ट्रेंड लाइन बन गई। तीन दिन का हाई, एक दो तीन, तीन दिन के हाई को मिलाया, ट्रेंड लाइन बनी गई प्यारी सी। और ये देखिए दोस्तों नीचे ओपन हुआ था मार्केट ट्रेंड लाइन के यहाँ पर, ये देखिए इस जगह, ठीक है, यहाँ मार्केट ओपन हुआ, ओपन होते सी उसने सीधा हमारा कॉल ट्रिगर किया, उसके बाद अच्छा प्यारा सा वन साइडेड मूवमेंट दिखाया दोस्तों हमारा यहाँ पर, दोनों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। चलिए फिर अब बात कर लेते हैं जो स्टॉक दिए थे मैंने, तो स्टॉक्स में मैंने प्रीमियम ग्रुप में दिया था ये, और उसके बाद उसने आराम से हमारा यहाँ पे टारगेट अचीव किया है। आ, और क्या था भाई इसको भी next stock H D F C bank दी को देख ले दोस्तों। कल के जो दो स्टॉक दिए मैंने उनका हम लोग बात कर लेते हैं। एच डी एफ सी आज भी दिया था मैंने और कल के लिए भी दिया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब कल सिंपल सी लॉजिक है। अब मुझे क्या लग रहा है दोस्तों, यहाँ पे अगर ब्रेक डाउन देता तो बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, ब्रेकआउट देगा तो यहाँ पे उसके लेवल्स यहाँ पे आप लोगों के सामने। तो कंडीशन एक ही दोस्तों, market should be open inside this trend line. Last stock है दोस्तों इंडिगो। इसके बाद हम लोग पुट ऑप्शंस के स्टॉक्स के बारे में भी एक बार बात करेंगे। इंडिगो में फ्रेंड सिंपल सा आप देख सकते हैं कि अच्छा खासा एक थोड़ा सा महंगा होता है दोस्तों, दो हज़ार रुपये के आसपास का होता है, डेढ़ परसेंट के रेंज बाउंड के अंदर ट्रेड कर रहा है। मार्केट क्लोज हुआ मिडिल पे, ये जो है दोस्तों यहाँ पर ध्यान मत देना, इस जगह क्लोज नहीं हुआ, मार्केट क्लोज हुआ बिल्कुल सेंटर पे। तो बहुत चांसेस बनते कि ये कॉल कल हमारा एक्टिवेट हो, अंदर खुलेगा, ऊपर किया तो ये उसके बाई साइड के लेवल है, नीचे ब्रेक डाउन दिया तो ये शॉर्ट सेल के लेवल। अब चलिए फ्रेंड बात कर लेते हैं एस टी बी टी के बारे में। एस टी बी टी जो आ, क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर जनरली हम लोगों को प्रोवाइड नहीं करवाते कि भाई आज आज बेच के कल खरीद लिया। बी टी एस टी तो ठीक है हो जाता है, लेकिन एस टी बी टी नहीं करवाते, तो हम क्या करते हैं दोस्तों, हम लोग पुट खरीद लेते हैं। हमको कोई स्टॉक स्ट्रॉन्ग दिखता है कि भाई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है यहाँ पर, ठीक है, बार बार यहाँ पे हिट कर रहा है सपोर्ट को, और यहाँ पे फिर हिट किया, फिर हिट किया, फिर हिट किया। अब फ्रेंड्स अगर इसको ब्रेक डाउन कर देता तो हमको लग रहा है कि फ्रेंड्स बहुत बड़ा मूवमेंट तेज़ी से नीचे की तरफ देगा, तो ऐसी कंडीशन में हम लोग यहाँ पे पुट बाई करके दो तीन दिन होल्ड कर सकते हैं। तो जैसा मैंने किया भी था दोस्तों, एन टी पी सी में यहाँ पे पुट बाई का दिया था और एक्टिवेट हुआ, और एक्टिवेट होने के बाद फ्रेंड्स उसने यहाँ पे उस उसी दिन एक परसेंट दिखाया, दूसरे दिन फिर एक परसेंट दिखाया, तीसरे दिन फिर एक परसेंट, दो तीन परसेंट का, यानी कि फ्रेंड यहाँ पे ग्यारह बारह हज़ार रुपये सीधा छपा होगा जिन लोगों ने यहाँ पे प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ इसमें पुट बाई करके एक दो दिन रखा होगा। तो इतना ही था दोस्तों आज के वीडियो में। सो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, नहीं तो सब्सक्राइब करके रखिए। थैंक्स दोस्तों, thanks for watching, bye bye.